Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising.
दोस्तों नमस्कार, आज आप समझेंगे कि किस आप Mister Proton की तरह बना सकते हो, बेसिकली एडिटिंग, स्क्रिप्टिंग, सारे।
You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में ज़रा समझेंगे कि किस प्रकार से आप @Mister Proton की तरह वीडियो को बना सकते हो। बेसिकली एडिटिंग, स्क्रिप्टिंग, सारे चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं। बेसिकली ये @Mister Proton का ही चैनल नहीं, बल्कि आप अपने तरीके से फैक्ट के चैनल, चाहे एजुकेशनल चैनल, नॉलेज वाली चैनल जिसमें आप अपनी बस आवाज़ देते हैं, फेस कैम नहीं करते हैं, उस टाइप की वीडियोज़ को कैसे बनाएं, क्या हो सकता है प्रोफेशनल तरीका जिसकी वजह से आज के इस ज़माने में भी, आज के इस मार्केट में भी, यूट्यूब के मार्केट में भी हमारी वीडियोस चल सकते। तो बड़ा ही बढ़िया तरीके से आज के इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश करूंगा और आप सारी चीज़ों को तभी समझ पाएंगे जब आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम piyush है और मैं हूँ आपका वीडियो क्रिएटर, इस चैनल का होस्ट, जहां पर मैं सारे क्रिएटर्स को सपोर्ट करता हूं। आप पर्सनल लेवल पर जुड़ना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका यूजर नेम है एपी सपोर्ट फैक्ट। तो जाइए, डिस्क्रिप्शन में डिटेल दी गई है, जाइए टेलीग्राम पर और ज्वाइन कर जाइए। वहां पर बातचीत होती है, सारे क्रिएटर्स हैं, बहुत सारी चीज़ें। चलिए कंटिन्यू करते हैं। देखिए, सबसे पहले कुछ थ्योरेटिकल चीज़ों पर हम लोग जरा नज़र देते हैं, यानी प्रैक्टिकल यानी टेक्निकल चीज़ों से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कुछ थ्योरेटिकल बातें जो हम लोग अपने मोबाइल फ़ोन के एप्लीकेशन के अलग कर सकते हैं। तो वो चीज़ होती है स्क्रिप्टिंग, सोचना, थिंकिंग बड़ी ज़रूरी चीज़ होती है। देखिए, सबसे पहले हमें सोचना पड़ेगा कि हमारा जो टॉपिक है वो क्या है, हमें किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाना है। अब टॉपिक कहाँ से आएगा, सोचने का जो शक्ति है वो मेरे दोस्त आपको खुद क्रिएट करनी पड़ेगी। ये आपको कोई बता नहीं सकता है कि आप कोई कोर्स कर लिए या फिर कुछ, ये एक्सपीरियंसेस से आती हैं। जब आप लोगों के बारे में जानते हैं, लोगों को देखते हैं, चीज़ों को सीखते चले जाते हैं, तभी ये सारी चीज़ें आप तक पहुंचती है। तो सबसे पहले आप सोचिए कि किस प्रकार की वीडियोस आपको बनानी है, उसके बाद अब आपको स्क्रिप्टिंग करना है। मेरे दोस्त, सबसे पहले तो स्क्रिप्टिंग के लिए आपको टॉपिक सोचना पड़ेगा और स्क्रिप्टिंग के ऊपर हमने एक वीडियो भी बनाई थी। अब स्क्रिप्ट आप जैसे ही लिखो, स्क्रिप्ट कैसे लिखना है वो तो हमने बनाए बताया है उस वीडियो में। तो स्क्रिप्ट जैसे आप लिखोगे तो उसी वक्त आपको फुटेजेस का चयन करना है। अब @Mister Proton या फिर ऐसे कुछ चैनल्स में आप देखेंगे कि ये बड़ा ही रिलेवेंट फुटेजेस यूज करते हैं, मतलब उसी टाइप के फुटेजेस, कोई इरिलेवेंट फुटेजेस यूज नहीं करते हैं। अब ये स्टॉक फुटेजेस मिलेंगे कहाँ, आपके मन में ये भी सवाल आ रहा होगा, तो ये भी आपको बताएंगे। सबसे पहले आप समझिए कि स्क्रिप्टिंग करने के दौरान आपको किन किन फुटेजेस की जरूरत पड़ेगी। आपको थोड़ा सा अपने माइंड में प्रेशर देना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। जैसे आप थीम सोचते हैं, जैसे आप सोचते हैं कि मुझे इसके ऊपर वीडियो बनाना है, वैसे आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि इसकी स्क्रिप्टिंग ऐसे होगी। इसमें हम मदद करते तो हैं, आपकी स्क्रिप्टिंग की वीडियो बना रखी हो, बहुत बहुत मदद हो जाएगी आपसे उसकी।
उसके बाद क्या होगा, स्क्रिप्टिंग जैसे आप करो तो उसी वक्त तुरंत आपके माइंड में आना जाना चाहिए कि इस पर्टिकुलर स्क्रिप्ट में किन किन फुटेजेस की जरूरत पड़ेगी और फटाफट वहीं पर ब्रैकेट में फुटेजेस लिखना स्टार्ट कर दो। अगर आप डिजिटली स्क्रिप्टिंग कर रहे हैं तो फुटेजेस का लिंक भी पेस्ट करते चले जाओ। ये बहुत सही तरीका है। अब फुटेजेस आपको मिलेंगी कहाँ, google पर जस्ट जाइए और सर्च कीजिए जो भी फुटेजेस आपको चाहिए, लाइक डॉक्टर से रिलेटेड चाहिए तो डॉक्टर सर्च कीजिए, वीडियोज़ के सेक्शन पर चले जाइए, ढेर सारे फुटेजेस आपको मिल जाएंगे। वो यूट्यूब से हो, किसी भी वेबसाइट से हो, उठा लीजिए। बस इस चीज़ का ख्याल रखिए कि उस पर्टिकुलर वेबसाइट का, उस पर्टिकुलर चैनल का उसमें वाटरमार्क नहीं हो। बस उठा लो और अपना वाटरमार्क लगा दीजिए। देखिए खतरा तो है, खतरा तो बना रहता है, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा तो ये करना ही पड़ेगा, थोड़ा सा आपको रिस्क लेना ही पड़ेगा और इसमें उतना भी बड़ा कोई रिस्क फैक्टर है नहीं। आप इजीली इजीली उठा सकते हैं और इजीली आप वीडियोस को अप्लाई कर सकते हैं अपनी वीडियो में। बस वीडियो के सेक्शन पर चले जाइए। @Mister Proton दोस्त, अब कुछ अलग चीज़ों के बारे में समझते हैं। ये तो हो गई स्क्रिप्टिंग के बारे में, ये हो गई फुटेजेस के बारे में। नेक्स्ट जो है वो है मेरे दोस्त video editing. Video editing के दौरान @Mister Proton किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करता है, इस प्रकार के चैनल्स किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, इसके बारे में जरा समझते हैं। तो video editing में सबसे पहले आपको बैकग्राउंड म्यूजिक की जरूरत पड़ेगी, बहुत ज़रूरी चीज़ है। बैकग्राउंड म्यूजिक के ऊपर हमने जितनी भी वीडियो बनाई है, सारे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन आई बटन मिल जाएगा, उसमें आपको इंपॉर्टेंस भी समझाया है, कहाँ से डाउनलोड करना है ये भी समझाया है। दूसरा होता है साउंड इफेक्ट। साउंड इफेक्ट भी बड़ी ज़रूरी चीज़ है। S F X, sound effect, whoosh transition effect और ग्लिच ट्रांजिशन इफेक्ट, ये दो आपको मिक्सकिट डॉट कॉम के साउंड इफेक्ट वाले टैब में मिल जाएंगे। चलिए हमने आपको ये बता दिया। दूसरा जो है दोस्तों वो है ट्रांजिशन, सीमलेस ट्रांजिशन, और यहाँ पर आपको चाहिए होगा ग्लिच ट्रांजिशन। अब दूसरा बात करते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं, वो होता है ओवरलेज। ओवरलेज आपको यूज करना है। आप जस्ट यूट्यूब पर जाइए और लिखिए particle overlay, cross particle overlay, floating particle overlay, glitch particle overlay, बहुत सारी वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी। उन वीडियोस को आप डाउनलोड कर लीजिए। बस ख्याल रखना है कि वाटरमार्क नहीं आना चाहिए उस पर्टिकुलर, अ, कंपनी का, उस पर्टिकुलर चैनल का। बस ओवरले को आप मल्टीप्लाई या स्क्रीन कर दीजिए, जो टाइप ऑफ ऑपेसिटी होता है उसमें जाके Kinemaster से इजीली आप कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं टेक्निकलिटीज़, साथ ही साथ थ्योरेटिकल चीज़ें भी हमने डिस्कस कर ली। तो इन चीज़ों का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो बेहतरीन तरीके से आपकी वीडियो की आउटपुट बहुत ही अच्छी निकलेगी। अब आप कहोगे भाई साहब हवे हवे में बात कर रहे हो, ट्यूटोरियल कब बताओगे? तो पार्ट टू का इंतजार करिए। ऐसे तो इन इस चीज इस वीडियो के माध्यम से 90% लोग समझ ही गए होंगे, लेकिन फिर भी आपको समझ में नहीं आ रहा है, पार्ट टू लाऊंगा तो उसका इंतजार कीजिएगा और हमारे साथ जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।